हेलो दोस्तो, ECP Live में आपका स्वागत है, मैं Class 4 का Unit 12 का Worksheet 3 बता रहा हूँ चलिए सुरू करते हैं दोस्तो, इसमें किजी-किजी में बचा सब भर दिया, आप उसरा गलत भी भरा है, तो चलिए मैं बता रहा हूँ The Best Unit of Measuring Area, एरिया का जो Best Unit है दोस्तो, वो Square में आपते हम लोग, S-Q-U-A-R-E-S, B नमर में क्या है, उसके बाद है, Measure of the Amount of Surface, Inclused by a Close Figure Each Gold, जोस्तो हम लोग मेजर जो करते हैं, Close Figure का अंदर वाला भाग, तो वो क्या कहलाता है, Area कहलाता, A-R-E-A, अगला, Area, Area of Rectangle का होता है, Length into Breath, लेंथ लिखा हुआ है, Breath लिखना है, C-Number, B-R-E-A-D-T-H, अगला, D-Number में, Area of Square होता है, दोस्तो, Side into Side, तो Side, यहां into तो दिया हुआ, फिर यहां भी Side, अगला, E-Number में, यहां लिख देता हूं, दोस्तो, E-Number, Area, the Area of Square having, one side equal to one centimeter है, तो one into one करेंगे, तो one, S-Q centimeter हो जाएगा, आगे बता रहे है, नेक्ट है, दोस्तो, तू नमर में, Find the Area of Rectangle, खुजि, Dimension are given, दिया हुआ है, दोस्तो, तो हम लोग गते हैं, तू नमर का, E-Number बता रहो, Length, यहां दिया हुआ है, दोस्तो, और हम ब्रेथ दिया हुआ है, तो पहले लिख लेना है, आपको, Length, GTH, Length equal to 8 cm, और ब्रेथ, B, R, E, A, D, T, H, 3 cm, इसलिए, हम लोग को निकल ला है, Rectangle का क्या निकल ला है, दियामेंड से निकल ला है, बतलब, Area निकल ला है, A, R, E, A, Area, Area of Rectangle, तो हो जागा, Area of Length into Breath, L into B, Length कितना है, 8 cm, और ब्रेथ, 3 cm, तो कितना है, 8, 3, 24, और cm, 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 पर पाबर 2 लिख सकते हैं, या SQ cm भी लिख सकते हैं, दोनों एक ही चीज़ है, तो, हैंने, SQ cm या संटीमेटर या संटीमेटर पाउर दूरू, चाहिए यह लिखेंगे, यह लिए, एक ही कोई लिखेंगे, Next, उसके बाद है, V नमर में, दोस्तो, यह दिया हुआ है, आप पूरा लिखेगा, मैं L लिख देता हूँ, Length दिया हुआ, केतना 12 संटीमेटर और ब्रेथ दिया हुआ, केतना 9 संटीमेटर अप एरिया जो होगा, इससे नीचे लिखेगा, दूस्तो, आप एरिया एक कोल्ट होता है, Length इन्टू ब्रेथ लेंथ इतना है, दोस्तो, यह नीचे नीचे लिखेगा, जहां भी एरो लगा रहे हैं, वह नीचे लिखना है, तो मेरा यहां वीडियो कट जा गया है, दूस्तो, इसलिए नहीं लिखेगा, तो 12 इन्टू 9, 12 9 जा 108 cm cm था, दोनों जगा है, तो cm3 या cm2 या cm3 या cm2 दोनों लिख सकते हैं, next C नमर बता रहों, लेंथ दिया हुआ है दो 32 मीटर और ब्रेथ दिया हुआ है 12 मीटर, इसलिए एरिया हो जाएगा, लेंथ इन्टू ब्रेथ लगातार फॉर्मूला का लिखना है, थाकि आपको टांग पे चल जाए, 32 x 12, यहां हो जाएगा, 12 2 जा, 24 का 4 के लिट 2, 23 जा, 36 और 236, 33 में 38, 38 sq मीटर हो जाएगा, तो 384 sq मीटर है, उसके बाद D नमर, कितना दखा है, D दखा है, लेंथ 1 मीटर, दोस्तों, यह देखिए, यहां सेंटीमीटर है, यह मीटर है, तो इसको भी सेंटीमीटर में ही चन करेंगे, यह मीटर में चन करेंगे, तो 1 मीटर इकोल टू 100 सेंटीमीटर, अब ब्रेथ दिया हुआ केतना, 75 cm, इसलिए एरिया, इकोल टू, लेंथ इंटू, ब्रेथ, तो 100 इंटू, 75 तो 75 00 सेंटीमीटर हो जाएगा, दोस्तों, यह जो हम एरो देर है, यह आपको नीचे लिखना है, यह वाला स्टिप इधर नीचे नीचे लिखना है, तो मैं आगे बता रहो, थिरी नम्मर, find the area of the following square, हो जी side are given दिया हुए, यह नम्मर पता रहो, side दिया हुए कितना दुस्तों, 6 cm, हम लोग का area equal to हो जाएगा, side into side, side into side, 6 cm into 6 cm, 6 इंटू, 36 cm, square भी लिख सकते हैं, या cube, square cm लिख सकते हैं, तो मैं आगे बता रहो हुए, side दिया हुए कितना, 11 cm, इसलिए area हो जाएगा, side into side, तो हो जाएगा, 11 into 11, 11, 121 हो जाएगा, 121 cm, square या sq cm, यह की चीज़ है, अगला है, अब लेंग्वेज प्रोड़ाँ दोस्ते हैं, इसमाद फूल लेंग्वेज दिखना पर जाएगा, यह है, थीरी, फोर नमर बता रहो, दे लेंग्वेज औफ अ कार्पेट इज 5 मीटर, ब्रेथ 2 मीटर, तो दोस्तों, लेंथ अफ कार्पेट, लेंथ यह हुआ कितना, 5 मीटर, ब्रेथ 2 मीटर, तो एरिया हो जाएगा, क्या होता है, दोस्तों, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, अब लोग जानते हैं, तो 5 मीटर इंटू 2 मीटर, 5 तू जा, 10 S3 मीटर होता है, अगला बता रहा हूँ, 5 नंबर, दे लेंथ आफ, लेंथ आफ वन साइट आफ इंट कर्चिफ, 22 मीटर, फाइंद एरिया आफ हैंट कर्चिफ, तो इसका मतब साइब दिया हुआ, 22 cm, एरिया आफ इंट कर्चिफ या इसका, लिख सकते हैं, स्क्वाइर दोस्तों, क्यूंकि इसकार, एरिया आफ जो हैंट कर्चिफ निकलना है, हैंट कर्चिफ और स्क्वाइर का औल साइट रिक्वल होता है, दोनों लिख सकते हैं, स्क्वाइर की इसक्वाइर क्या होता है, इन्टो साइड टो फेक श्क्राइब के पिणिटू ॉच्टू सेंटिमेटर त्लिये ट्वानिटिटू सेंटिमेटर जो भीकल्य मॉंस्क्ले लिए हो है तो फूलो फॉल्टिली अधंगों सोटो मेरे चैनल मन्नाया है तो दोस्तो और भी एक वीडियो थे देता हों दोस्तों मेरे चैनल बन्नाया है तो subscribe भड़ाओं अगला विडियो बतातों उदर उस्तर है वाला बतातों दूस्तो चलिए इसमें यह भी बता रहू हूं और मैं बता या था ए वीडियो मेंरे ध्याने दिया था इज दीया था आज यह भी बता रहूं ब्यार एडिए टीएच सिक्स मिटर एडिया प्लेगरांड एडिया और रेक्टेंगल गता रहे तो उस्तों प्लेगरांड भी लिख सकते हैं जी आर ओ यू एल्ड तो यह तो रेक्टेंगल रहे तो लेंट इंटू ब्रेथ इसको नीचे लिखना आपको दोस्तों वीडियो का घड़ गया है तो चलिए लेंथ 10 मीटर इंटू 6 मीटर सिक्स टेंजा सिस्टी एस क्यू मीटर हो जाएगा मिस मीटर स्कॉर भी लिख सकते हैं जोस्तों शेयर जरूर कर दिया थाइंक्यू